Hello friends, welcome to our YouTube channel Algo Guru. Please support us so that we can serve you better. Stock market एक ऐसी जगह है जहां पे लोग अपनी अर्निंग्स और सेविंग्स को इन्वेस्ट करने के लिए आते हैं। यहाँ पे उन लोगों को कुछ को तो सफलता मिल जाती है, लेकिन कुछ उसमें विफल हो जाते हैं। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन कौन से कारण हैं जिनकी वजह से लोग नुकसान उठाते हैं। इनमें सबसे पहला कारण है lack of knowledge and research. दूसरा कारण है रॉन्ग डिसीजंस। तीसरा कारण है टिप्स एंड र्यूमर्स। चौथा कारण है लैक ऑफ पैशंस। पांचवा कारण है ओवर ट्रेडिंग हैबिट्स एंड छठा कारण है Risk Management. इन सब कारणों की हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। Stock market losses. आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय के बारे में चर्चा करेंगे। Stock market में लॉस क्यों होता है, उसके कारणों के बारे में जानेंगे और उन्हें दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद। Lack of knowledge and research. दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की जिसके बिना Stock Market में कदम रखना एक बेवकूफ़ी ही है। अगर हम कोई काम करते हैं, उसकी हमें नॉलेज ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है भी वो काम होता कैसे है, तो हम उस काम को सही तरीके से और सही ढंग से नहीं कर पाएंगे। अगर हम बात करें इन्वेस्टमेंट की या ट्रेडिंग की, तो हमें इसकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम किसी स्टॉक को बाई या सेल करते हैं, उसके अंदर हमारी एक्यूरेसी 50% से ज़्यादा होना ज़रूरी है और यह तभी आ सकती है जब हमें उसकी पूरी नॉलेज हो और हमने उस पर रिसर्च कर रखी हो। Emotional decision making. Emotional होना बुरी बात नहीं है, लेकिन टारगेट और स्टॉप लॉसेस के टाइम इमोशनल हो जाना हमें लॉस ही देता है। इसकी वजह से हमारे बड़े बड़े होने वाले प्रॉफिट छोटे छोटे प्रॉफिट में बदल जाते हैं, लेकिन छोटे छोटे लॉस जो हमें कम नुकसान देकर मार्केट से बाहर कर सकते थे, वो बहुत बड़े बड़े लॉसेज में बदल जाते हैं, जिससे हमारी सारी कैपिटल लूज होने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसलिए हमें इनसे बचना चाहिए। Following tips and humours. बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सोशल मीडिया से बहुत सारे प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए होते हैं, जहां से उनको टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती हैं Stock Market में पैसा कमाने की। लेकिन विश्वास कीजिए दोस्तों, ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पैसा कमाने में बिल्कुल भी मदद नहीं कर सकती और यह रिलायबल नहीं होती। हो सकता है आपको कभी उनकी टिप्स से पैसा बन भी जाए, लेकिन रेगुलर उनसे पैसा बनाना बहुत ही मुश्किल होता है। अगर आप इनसे बच के नहीं रहेंगे तो ये आपका सारा पैसा उड़ा सकते हैं।
लैक ऑफ पेशेंस, धैर्य की कमी। अगर आप stock market में काम करने की इच्छा रखते हैं लेकिन आपके अंदर धैर्य की कमी है तो यह आपकी असफलता का सबसे बड़ा कारण बन सकती है, क्योंकि stock market कभी भी उनको पैसा नहीं देती जो थोड़े टाइम तक टिक नहीं पाते। यह सिर्फ उन्हीं को पैसा देती है जो इसके साथ डट कर खड़े रहते हैं। ओवर ट्रेडिंग, बहुत से लोग ओवर ट्रेडिंग करते हैं और यह ट्रेडिंग में बहुत अच्छी आदत नहीं है। मुख्य रूप से ट्रेडिंग को ट्रिगर करने के लिए तीन कारण होते हैं। ग्रीड मतलब लालच, अगर कोई आदमी लालची है तो वह बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग करेगा। नंबर 2, वेगियंस मतलब बदला। अगर किसी को कुछ ट्रेड्स में लॉस होता है तो वह बहुत ज़्यादा ट्रेड करके उनको पूरा करने की कोशिश करता है। नंबर 3, इम्पल्स ट्रेडिंग। इस टाइप के ट्रेडर मुख्य रूप से सिर्फ मज़े के लिए ही ट्रेड करते हैं, उनको लॉस और प्रॉफिट से कोई मतलब नहीं होता। मगर दोस्तों, अगर हमें प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो हमें सिर्फ मज़े के लिए या लालच के लिए ट्रेड नहीं करनी, हमें ट्रेड करनी है अपनी लिविंग के लिए। इसलिए हमें अच्छे से ट्रेडिंग करना चाहिए और इन चीज़ों से बचना चाहिए। Ignoring risk management, हम कई बार देखते हैं कि हम अपने रिस्क को मैनेज नहीं कर पाते, हम उनको इग्नोर करते हैं और यही हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। हमारी एक्यूरेसी कभी भी 100% तो हो नहीं सकती, इसके लिए हमें हमारे स्टॉप लॉस पर काम करना बहुत अनिवार्य है। अगर हम stock market के अंदर इसी इग्नोर कर देते हैं तो हमें बहुत बड़े लॉस का सामना करना पड़। आशा करता हूं दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को लाइक और शेयर कीजिए और आगे भी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आगे से हम जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे YouTube channel के नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।